पडोस की भुआ जी कह रही थी उनकी नजर में एक लड़के का रिष्टा है कनेडा विच ओ अगले हफ्ते पिंड आ रहे ने सोनी दे लई मैंनू ओ लड़का चंगा लगदा है अच्छा कनेडा विच है लड़का फिर तो जरूर अच्छा ही होगा हमारी सोनी कितनी भाग्यवान है भुआ को बोलो हम तयार है सोनी कॉलिज से पड़कर वापीस आती है सोनी तेरे लिए एक खुश खबरी है भुआ जी ने तेरे लिए एक सोना मुंदा देखा है मेरे लिए मा मेरी बढ़ाय के भी दो साल बाकी है ओ, कोई नहीं सोनी, पढ़ के क्या करना है, तुने कनेडा जाना है, उदर वैसे ही सब अच्छा है कनेडा, इत्ती दूर ओ, दूर क्या है, तू हवाई जहाज में बैठ कर जाएगी शान से पता नहीं उदर क्या करूंगी करना क्या है, अपना घर संभालना, बच्चे पालना, होर की, और कनेडा में एश से रहना अमर्दीप अपनी मा और भुआजी के साथ सोनी के घर पर जाता है अमर्दीप कनेडा से आया है, उधर इनका तीन मंजिला बंगला है, दो गाणिया है, बहुत वदिया इंगलिश बोलता है, ये लोग वहाँ पर बहुत सुखी है अमर्दीप, कनेडा में क्या करते हो? जी, हमारा अपना बिजनेस है ब्राम्टिन में, हमारा बेटा उधर चार लाख इंडियन रुपे कमाता है जी, आप लोगों से मिलकर बड़ी खुशी हुई सोनी किद्धर है, उसको तो बुलाओ सच्रीकाल जी सच्रीकाल जी, सच्रीकाल सोनी और अमर्दीप एक दूसरे को देखते हैं और एक दूसरे को पसंद करते हैं माता पिता शादी की तारिख पक्की कर देते हैं और सोनी शादी के बाद ब्रैम्टन, कैनेडा चली जाती है अमर दीपकी कनेडा में गुकान है और वो रोज रात को पी के घर प्याता है वो हर रोज किसी ना किसी छोटी मुटी बात पर सोनी को मारता पीड़ता है सोनी अपनी मा से फोन पर बात करती है मा ये बहुत मारते हैं कनेडा में भी लाइफ नर्क बनी हुई है कोई नहीं बेटा, ये सारे मर्द ऐसे ही होते हैं, बच्चे हो जाएंगे तो सब ठीक हो जाएगा सोहनी गर्ब पती होती है, जिसके बाद उसे एक बेटी होती है अमर दीप का सोहनी को मारना पीटना और शराब पीना जारी रहता है वो उसे किसी ना किसी बात पर मारता पीटता रहता है अगले साल सोही फिर से गर्ब होती हो जाती है वो डॉक्टर के पास जाती है और अल्टरा सांट करवाती है अल्टरा सांट करवाया? नर्स कहा रही थी इस बार भी लड़की है बेटा, फिर लड़की, इसका कोई फायदा नहीं चल डॉक्टर के पास चल कर सफाई कराते हैं क्या, कनेड़ा में भी ऐसा होता है क्या मतलब, कनेड़ा में लड़की लड़की नहीं होती क्या एक लड़की है न, अब लड़का ही होना चाहिए तुने देखा है अमरदीप का गुसा कितना तेज है? अगर मुंडा हो जाएगा तो ठीक हो जाएगा वैसे भी लड़की होने का फाइदा ही क्या है? लड़का होगो तो इज़त तो होगी? क्या प्राम्टम, क्या भटिंडा? लड़की के जिन्दगी तो नर्ख ही होती है, मार खाना और काम करना सोहनी क्लिनिक जाती है और अपना गर्फ बात करवाती है वापिस आने के बाद उसके पती का उसे मारना पीटना उसी तरह से जारी रहता है पडोस की बुआ जी कह रही थी, उनकी नजर में एक लड़के का रिष्टा है कनेडा विच ओ अगले हफते पिंड आ रहे ने, सोनी देलाई मैंनू ओ लड़का चंगा लगदा है अच्छा, कनेडा विच है लड़का, फिर तो जरूर अच्छा ही होगा हमारी सोनी कितनी भाग्यवान है, भुआ को बोलो हम तयार है सोनी कॉलिज से पढ़कर वापिस आती है सोनी, तेरे लिए एक खुश खबरी है, भुआ जी ने तेरे लिए एक सोना मुंडा देखा है मेरे लिए, मा, मेरी पढ़ाय के अभी दो साल बाकी है ओ, कोई नी सोनी, पढ़के क्या करना है, तूने कनेडा जाना है, उदर वैसे ही सब अच्छा है कनेडा, इत्ती दूर ओ, दूर क्या है, तू हवाई जहाज में बैठ कर जाएगी शान से पता नहीं उदर क्या करूंगी करना क्या है, अपना घर संभालना, बच्चे पालना, होर की, और कनेडा में एश से रहना अमर्दीप अपनी मा और भुआजी के साथ सोनी के घर पर जाता है अमर्दीप कनेडा से आया है, उदर इनका तीन मंजिला बंगला है, दो गाणिया है बहुत वदिया इंग्लिश बोलता है, ये लोग वहाँ पर बहुत सुखी है अमर्दीप, कनेडा में क्या करते हो? जी, हमारा अपना बिजनेस है ब्राम्टिन में, हमारा बेटा उधर चार लाख इंडियन रुपे कमाता है जी, आप लोगों से मिलकर बड़ी खुशी हुई सोहनी किद्दर है, उसको तो बुलाओ सच्रीकाल जी सच्रीकाल जी, सच्रीकाल सोहनी और अमर्दीप एक दूसरे को देखते हैं, और एक दूसरे को पसंद करते हैं माता-पिता शादी की तारिख पक्की कर देते हैं, और सोहनी शादी के बाद ब्रैम्टन, कैनेडा चली जाती है अमर्दीप की कैनेडा में एक दुकान है, और वो रोज रात को पी के घर पे आता है वो हर रोज, किसी ना किसी छोटी मुटी बात पर सोहनी को मारता पीड़ता है सोहनी अपनी मा से फोन पर बात करती है मा, ये बहुत मारते हैं, कनेडा में भी लाइफ नर्क बनी हुई है कोई नई बेटा, ये सारे मर्द ऐसे ही होते हैं बच्चे हो जाएंगे, तो सब ठीक हो जाएगा सोहनी गर्ब पती होती है, जिसके बाद उसे एक बेटी होती है अमर तीप का सोहनी को मारना पीड़ना और शराब पीड़ना जारी रहता है वो उसे किसी ना किसी बाद पर मारता पीड़ता रहता है अगले साल सोहनी फिर से गर्ब होती हो जाती है वो डॉक्टर के पास जाती है और अल्टरा साउंट करवाती है अल्टरा साउंट करवाया? नर्स कहा रही थी, इस बार भी लड़की है बेटा, फिर लड़की, इसका कोई फाइदा नहीं चल डॉक्टर के पास चल कर सफाई कराते हैं क्या? कनेड़ा में भी ऐसा होता है क्या मतलब? कनेड़ा में लड़की लड़की नहीं होती क्या? एक लड़की है ना, अब लड़का ही होना चाहिए तुने देखा है अमरदीप का गुसा कितना तेज है? अगर मुंडा हो जाएगा, तो ठीक हो जाएगा वैसे भी लड़की होने का फाइदा ही क्या है? लड़का होगो तो इजज़त तो होगी क्या ब्राम्टम, क्या भटिंडा लड़की के जिंदगी तो नर्ख ही होती है मार खाना और काम करना सोहनी क्लिनिक जाती है और अपना गर्फ बात करवाती है वापिस आनि के बाद उसके पती का उसे मारना पीटना उसी तरह से जारी रहता है